Hello friends, Tech AjaY YouTuber में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अकाउंट कैसे डिलीट करते हैं फेसबुक का, आज के इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको लाइव दिखाएंगे। तो फ्रेंड, आप अपने फेसबुक अकाउंट को इस तरह से ओपन कर लेंगे। फ्रेंड, होता है क्या कि आप अपना अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं तो मैं जो तरीका बता, बताऊंगा उस तरीके को अप्लाई करेंगे तो हंड्रेड परसेंट डिलीट हो जाएगा और आपको कहीं शो नहीं करेगा। इसके लिए फ्रेंड आप अपने फेसबुक अकाउंट को आप अपडेट कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जो सारे सेटिंग बताऊंगा उस सेटिंग में आपको नहीं रहेगा तो आप कहेंगे फेक वीडियो है। तो इसके लिए फ्रेंड अपडेट कर लेंगे। इसके पास से आपको थ्री आइकन पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन होता है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं इस तरह setting and privacy log out के ऊपर है, इस पर आपको क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड इस पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ से सेटिंग का ऑप्शन आ जाता है फ्रेंड, तो सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं इस तरह सेटिंग पे हम क्लिक कर दिए तो यहाँ से जितना सारा अकाउंट का ऑफिशियल जो था सेटिंग आ चुकी है, उसके पास से आप पर्सनल एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन पे आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं इस तरह से personal and account information first number पर है, उस पर आपको क्लिक करेंगे। इससे इसके पर से आपको नाम का ऑप्शन आ जाएगा, इन्फॉर्मेशन आ जाएगा और सबसे सबसे नीचे आपको शो कर देगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको इस तरह सिस्टम लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ से देख सकते हैं ऊपर ऊपर के नीचे आपको दूसरे नंबर पर डीएक्टिवेशन आप आपका ऑप्शन आ जाएगा, टेम्परेरी डीएक्टिवेट और परमानेंटली डिलीट your account पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपको क्लिक करना है दूसरे नंबर पर। इसके ऊपर से यहाँ से आप यहाँ देख सकते हैं टर्म एंड कंडीशन होता है, इसमें आप दो ऑप्शन मिलता है, इसमें आप डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं, आप अपने अकाउंट को डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे डीएक्टिवेट क्या होता है फ्रेंड कि जैसे आप भविष्य में दो या तीन महीने के बाद अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आसानी से एक्टिवेट कर लेंगे, डीएक्टिवेट रहेगा तो। तो उसमें आपको क्या करना है, आप फिर से आप ओपन करेंगे तो उसके ऊपर से अपने सेटिंग में आएंगे, यहाँ से आपको डीएक्टिवेट का आपको रिमूव करना है। यहाँ से टर्म को क्लिक करने के बाद टर्म एंड कंडीशन होता है, आपको सभी फॉलो करेंगे। और भी नीचे वाले पे ऑप्शन में शो कर रहा होगा जो अकाउंट डिलीट का, तो इसमें क्या होता है फ्रेंड कि आप इसको तीस दिन तक आपको लॉगिन नहीं करना है और लॉगिन नहीं करने के बाद आसानी से आपका तीस दिन के बाद आपको एक्टिवेट नहीं रहेगा, ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको टर्म एंड कंडीशन होता है जो आपको इसमें प्राइवेसी के तौर पर आप डिलीट करना चाहते हैं, स्कैम करना के मतलब आपको आपका कोई अकाउंट हैक कर लिया है, क्या दिक्कत हो रहा है, यहाँ से आपको टर्म एंड कंडीशन होता है जो पाँच होता दिखाई दे रहा होगा, इसमें से पाँच में से एक तो सेलेक्ट करना है। इसके पहले आप नहीं सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ से ऑप्शन नहीं आएगा। तो चलिए फ्रेंड इस तरह से हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से शो कर देगा कि आप किस तर किस कारण आप डिलीट करना चाहते हैं, इस तरह सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको एडिट योर नोटिफिकेशन सेटिंग का पूरा टर्म एंड कंडीशन होता है नोटिफिकेशन का, आप पढ़ सकते हैं। इस पर आपको क्लिक कर देंगे। पढ़ने के बाद यहाँ से देख सकते हैं आपका ऑप्शन में शो कर देगा कि जैसे आप अपने मैसेंजर का मैसेज किए होंगे व्हाट्सएप से किसी को, तो आप उसको आप कभी भी किसी वक्त रिकवर नहीं कर सकते। डिलीट करेंगे तो आपका जो होता है इन्फॉर्मेशन अपलोड किए होंगे तो वो भी आपको रिकवर नहीं होगा। आप जो जो आप मतलब फेसबुक पे आप अपलोड किए होंगे उसको रिकवर नहीं किया जा सकता, जो आप परमानेंटली जब डिलीट करेंगे, और डाटा आपका ट्रांसफ़र नहीं हो सकता किसी में। तो इस तरह से आपको शो कर देगा। तो यहाँ से आपको नीचे आपको देख सकते हैं अकाउंट डिलीट का ऑप्शन आता है। तो फ्रेंड इस होता है क्या कि जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे डिलीट के लिए, तो इसके ऊपर से डिलीट के लिए कन्फर्म करेंगे, confirm that is this your account का ऑप्शन आ जाएगा और आपका नाम शो कर देगा और आपका फोटो शो कर देगा और आपको यहाँ से पासवर्ड इंटर करना पड़ता है। तो जैसे आपको पासवर्ड नहीं याद है तो हमारा एंड स्क्रीन में वीडियो मिल जाएगा, आसानी से आप पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं। तो जैसे देख सकते हैं इस तरह से पासवर्ड इंटर करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से फिर से आपको कन्फर्म कन्फर्म के लिए ऑप्शन में आ जाएगा। तो यहाँ से आप कन्फर्म के लिए आपको डिलीट योर अकाउंट का वार्निंग देगा और आप डिलीट करना चाहते हैं तो इसे टर्म एंड कंडीशन पढ़ सकते हैं। तीस दिन तक आपको यहाँ पे लॉगिन नहीं होना है। तो इस पर क्लिक कर देंगे फ्रेंड। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से लोडिंग लेगा सिस्टम। लोडिंग लेने के बाद आपको अकाउंट डिलीट हो जाएगा। इसके ऊपर से आप सीधे अपने तरह से आपका लॉग आउट हो जाएगा और आप इसमें आसानी से डिलीट कर चुके हैं और इसको तीस दिन के पहले आपको लॉगिन नहीं करना है। तो फ्रेंड ये आसानी से डिलीट हो जाएगा। तो फ्रेंड वीडियो शुरू से लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। ये वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद।